ओम श्री गनेश आए नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं तोला राशी वालो हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको रिद्धि शिद्धी के दाता धगवान श्री गनेश और धनकी देवी मा लक्षमी के अश्रवास से एक जुलाई से 21 जुलाई यानि की जुलाई 2023 के महीने में मिलने वाली हैं पाँच बड़ी गुड नियूज या दोस्तो जुलाई 2023 के महीने में आपको पाँच बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं क्योंकि जुलाई 2023 के महीने में अग्मान गनेश और मलक्षमी के अश्रवा है जिससे कि जुलाई का महीना आपके लिए बहुत ये अच्छा महीना सावित होगा इस महीने का समय आपके लिए अब तक का सबसे अच्छा समय सावित होगा मैंने को पिरकार के लाब धन लाब बड़ी बड़ी सफलताओं कि आपको जुलाई 2023 के महीने में भगवान गनेस और मालक्षमी के असिरवास से प्राप्ती होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा इसलिए वीडियो सुरू से अंतर तक पूरा देखें बिना काटे बिना एस्केप के हुए जैसे बहुत महत पपूर वीडियो है पूरा वीडियो देखना जैसे दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान गनेस और मालक्षमी के असिरवास से आपकी राशिवालों के लिए एक जुलाई से 81 जुलाई यानि की जुलाई 2030 की महिने का यह वहत पपूर समय दोस्तों यह समय घर परिवार तथा सम्मंदियों के साथ अच्छा व्यतित होगा अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लावदायक रहेगी कुछ समय से आप अपने व्यक्तित्में और अधिक शकारात्मक बदलाव लाने का प्रेतन कर रहे हैं उससे आपको शमाजिक वे परिवारिक सरहाना भी प्राप्त होगी दोस्तो इस समय आप अपने प्रभाब साली तथा मेठी वानी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाब बना लेंगे लोग आपके व्यक्तित्म से प्रभाबित भी रहेंगे घर में महत्पकून व्यक्ति के आगमन से भी किसी महत्पकून मुद्दे पर विचार विमर्स भ है दोस्तो परिवारिक शुवदाओं पर भी खर्च होगा इसी नजदी की मित्र के यहां धर्मिक समारों में चाने का भी आपको अबसर भी मिलेगा जा दोस्तो इस समय निवेस संबंदी गतिविद्यों पर समय व्यतित होगा और काफी हद तक सफलता भी प्राप्थ होगी द परन्तु आयके साधन भी बने रहने से दिक्त आपको महसूस नहीं होगी दोस्तो इस समय अचानक ही किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुती फायदेबंद भी रहेगी अगर कोई प्रापर्टी बेचने संबंदित योजना बन रही है तो उस पर द्यान आप केंदरित रखें दोस्तो विध्यारती अपनी पढ़ाई के प्रती पूर्ण एकागर चित रहेंगे दोस्तो साथी साथ यह समय अपने कारे के प्रती पूर्ण रूप से आप समिर्पित रहें दोस्तो इस समय ग्रह किस्तितियां आपके लिए उचित भाग्या क निर्मान कर रही हैं इसलिए इनका आप सद्यूप्योग करें कोई परिवारिक धर्मिक भोजन संबंदित योजना भी बनेगी जो आपके लिए पहुती फायदेबंद साबित होगी परन्तु दोस्तों किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्वपूर्ण बात चीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमर्स तता जांच पड़ताल आप अवश्च करें छोटी सी लाबरवाही से आपके साथ धोका दड़ी हो सकती है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों इस समय कभी-कभी आत्म केंद्रित होने तता एहम की भावना रखने से अपने इन गुड़ों का आप शकारात्मक रूप में उपियोग करें तो बहतर प्रणाम आपको प्राप्ध होंगे दोस्तों यह समय अत्यादिक खर्चों की वज़े से आपका बजट भी बिगड़ सकता है इसका अवश्य आप ध्यान रखें घर के किसी व्यक्ति के स्वा इबारिक तता सामाजिक गति विडियो में भी आप व्यतित करें ज्यादा आत्मकेंद्रित होना आपके संबंदों में खटास उत्पन कर सकता है अपने वहवार में लचीलापन बना कर रखना आपके लिए अतियावशक है जा दोस्तों इस समय किसी वरिष्ट सदस्य के दोस्तों मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उत्पन हो सकते हैं इसका असर आपकी नीद पर भी पड़ेगा शकारात्मक प्रवर्ति के लोगों के साथ अपना समय आप व्यतित करें तता कुछ समय एक कांत में बैठकर आत्म चिंतन भी आप अवश्य करें तो आपके प्रेम संबंद मरियादा पूर्ण रहेंगे परिवारिक सदस्चों के साथ मनुरंजन संबंदी कारों में भी समय व्यतित होगा तता घर में मेहमानों के आगमन से चहल पहल भरा खुस नुमा माहूल भी रहेगा साथिसाथ जीवन साती की ऐस स्वस्तता की वज़े से घर की व्यवस्तता थोड़ी गड़बडा सकती है उनके स्वास्त का तथा परिवार का आप अवश्य ध्यान रखें दोस्तों साथिसाथ इस समय पती पतनी के संबंदों में कुछ खटी मीटी नोक जोक संबव है परन्तु इस से आपसी संबंदों में और अधिक नजिदी की आए दोस्तों परिवार्तता व्यवस्ताइक के बीच उचित शामांजस बना कर रखने से दोनों तरफ शुकून वरा वातावन रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़ ताएगी दोस्तों बात करें आपके करियर और व्यवस्ताइकी तो अभी व्यवस्ताइक गति विद अधिक ध्यान पूर्वक करने की आवश्कता है दोस्तों यह समय अपनी रुकवी पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक इस्तितियों को मजबूत करने पर आप ध्यान के इंदरित रखें दोस्तों आपको काफी हद तक सफलता भी प्राप्त होगी दोस्तों नोकरी पेशा वक्तियों को कोई इस्थान परिवर्तन संबंदी सूचना भी मिलने की संभाव ना है दोस्तों यह समय वैवसाय में आंत्रिक सुधार या इस्थान में कुस बदलाव लाने की आवश्कता है और ऐसा करना आपके लिए लाबदायक सावित होगा ओफिस के माहुल में राजन संबंदी कुछ नहीं उपलब्दियां प्रदान करेगा सरकारी शेवारत व्यक्तियों को भी अपने कारे में उचित योगदान देने से उच अधिकारियों की सरहना भी प्राप्त होगी जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तों यह समय मार्केटिंग तथा म बहतर रहेगी नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी ओफिस का वातावरण सांतिपूर रहेगा वैवसाइक गति वीदियो के प्रती अपना आप पूरा ध्यान केंद्रित रखें और दूर दराज छेत्रों से महत्वपूर्ण संपर्क इस्थापित होंगे और अच्छे ओडर भी मिलने की संभावना है परन्तु अपनी योजनाओं को किसी के समक्ष आप जाहिर ना करें क्योंकि आपके साथ चीटिंग हो सकती हैं सावधान रहें दोस्तों बात करें आपके स्वास्त के नजरिये से तो स्वास्त इस समय आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान और द कमी महसूस करेंगे मेडिटेशन वे योग पर भी आप कुछ समय वहतीत करें तो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छ रहेगा या दोस्तों अपने खान पान पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें और नियमित आप योग करें प्रणयाम करें स्वस्त रहें